Hi friends, welcome back to my channel JAI BALAJEE AYURVED के घरेलू नुस्खे में आपका स्वागत है। मैं भनोद कुमार, हमेशा की तरह मैं प्रतिदिन एक घरेलू नुस्खा लेकर के आता हूँ। आज का घरेलू नुस्खा कैल्शियम से संबंधित है। कैल्शियम, वही कैल्शियम जो हमारे बॉडी में मस्कल सेल्स, बोन सेल्स को मजबूत करते हैं। कैल्शियम का सबसे और सस्ता अच्छा स्रोत तिल है। तिल जो आसानी से सभी दुकानों में उपलब्ध हो जाती है, आसानी से किसी भी बाजार में यह मिल जाती है। लेकिन तिल के इस्तेमाल से बहुत कम ही लोग जानते हैं कि इसके फायदे किस तरह से होते हैं, हमारे शरीर को यह किस तरह से पॉजिटिव वे में प्रभावित करती है। तो आइए आज जानते हैं कि तिल के इस्तेमाल से हमारे शरीर को किन-किन बीमारियों से बचाया जा सकता है, यह किन-किन बीमारियों में लाभ मिलती है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं, सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट करें, जिससे हमारे मोटिवेशन मिलते हैं, हमें मोटिवेशन मिलते हैं। मैं आपके लिए प्रतिदिन घरेलू नुस्खा से संबंधित किसी न किसी बीमारियों उपचार से संबंधित आयुर्वेद के विषय में जानकारी देता हूं। हमारे चैनल पर पहली बार हैं, सब्सक्राइब करें। हमें पूरा भरोसा है कि आपको हमारे वीडियो से कुछ न कुछ नया और अच्छा सीखने को मिलेगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर बताना। तिल, तिल के इस्तेमाल से प्रचुर मात्रा में कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम जैसे तत्व आसानी से हमें मिल जाते हैं। जी हाँ, वही मैग्नीशियम की मैं बात कर रहा हूं जिसके इस्तेमाल से हमारे शरीर के हड्डियां मजबूत होती है, मस्कल सेल्स बनते हैं, मजबूत होते हैं। वही कैल्शियम जिसके इस्तेमाल से हमारे शरीर में उपलब्धता से हड्डियां मजबूत होती है। जब हमारी हड्डियां मजबूत होती है, कैल्शियम प्रचुर मात्रा में हमारे शरीर को मिलते हैं, तो हमारे दांतें मजबूत होती है, हमारी पाचन क्रिया मजबूत होती है, हमारे जॉइंट पेन्स की समस्याएं ठीक होने लगती है, सूजन, सिस्ट, गिल्टी जैसी समस्याओं में यह लाभ पहुंचाती है। तिल का एक नियमित रूप से इस्तेमाल करने से महिलाओं में होने वाले मानसिक धर्म में गड़बड़ी जैसे मेंस्ट्रुअल क्रैम्प, पीसीओडी की प्रॉब्लम्स समस्या में यह लाभ पहुंचाती है। अतः इसका तिल का इस्तेमाल करें। यह पुरुषों के लिए भी काफी फायदेमंद माना जाता है। सेक्स प्रॉब्लम जैसी समस्याएं, तनाव, स्पर्म कम काउंट होना को यह सॉल्व करता है। कैल्शियम की उपलब्धता या तिल का इस्तेमाल करने से हमारे शरीर को कैल्शियम प्रचुर मात्रा में मिलती है, जिससे स्पर्म मोटिलिटी काउंट बढ़ता है। पुरुषों की शारीरिक स्टेमिना मजबूत होती है।
इसका इस्तेमाल एक चम्मच Til को एक चम्मच गुड़ में मिलाकर चबा चबा कर चबा चबा कर खाएँ, पूरा रस निकाल लें। अब बोलें ऐसा क्यों? चबा चबा कर खाने से हमारे शरीर में जाने के बाद, लिवर्स में जाने के बाद यह आसानी से पच जाते हैं और हमारे शरीर को एक नई क्षमता प्रदान करती है। कैल्शियम और मैग्नीशियम की मजबूती से हमारे शरीर के बोन सेल्स, मस्कल सेल्स, हड्डियाँ मजबूत होते हैं। मांसपेशियों में एक नई मजबूती मिलती है, दांते मजबूत होते हैं। तो आप इसका इस्तेमाल नियमित रूप से करें। हाँ, इसके इस्तेमाल से बाल भी घने, काने, काले और लंबे होते हैं। इसमें ऐसे तत्व मौजूद होते हैं जिसके इस्तेमाल से हमारे बालों की जड़ें में मजबूती मिलती है, जो हमें बालों को घने, लंबे और काले प्रदान करते हैं। Til का इस्तेमाल हार्ट इम्यूनिटी के लिए भी बेहतर माना जाता है, क्योंकि इसमें कैल्शियम का एक अच्छा स्रोत माना जाता है। अतः उच्च रक्तचाप, हार्ट से संबंधित कोई भी समस्या हो, पीसीओडी से कोई भी समस्या हो, हड्डियों से संबंधित अगर कोई भी समस्या हो, मस्कल से संबंधित कोई भी समस्या हो, तो आप Til का सेवन नियमित रूप से एक सीमित मात्रा में आप करें। इसकी तासीर गर्म होती है। इसे खाने के तुरंत बाद ठंडे पानी का सेवन बिल्कुल भी ना करें। ठंडे पानी का तुरंत सेवन करने से आपको सर्दी, जुकाम जैसी समस्याएँ आ सकती है। Til का तासीर गर्म होती है, अतः इसका इस्तेमाल आप करें, लेकिन करने के तुरंत बाद पानी का प्रयोग ना करें। आप इसे चबा चबा के, के गुड़ के साथ मिलाकर के खाएँ। लेकिन अगर आप डायबिटीज पेशेंट हैं तो इसका इस्तेमाल दूध में डालकर या गुनगुने पानी में भिगोकर आप कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। अगर किसी भी प्रकार के घरेलू नुस्खा आपको चाहिए हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ। मैं आपके लिए प्रतिदिन एक नई वीडियो बनाते रहता हूं। किसी भी संबंधित सवाल के लिए, जवाब के लिए आप हमें व्हाट्सएप करें, नंबर डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएँगे। हमें पूरा भरोसा है आपको हमारी वीडियो से कुछ न कुछ नया सीखने को मिलेगा। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं, सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट जरूर करें।